हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक और नए वीडियो में। आज मैं आपको सिखाऊंगा कि आप msword के अंदर प्रोफेशनल Latter Pad kaise bana सकते हैं। देखिए मैंने msword के अंदर कुछ इस प्रकार से देखिए मैंने लेटर पैड को डिज़ाइन किया है। अगर आप भी msword के अंदर कुछ इसी प्रकार से लेटर पैड को डिज़ाइन करना सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप पूरा ध्यान से देखिए। वीडियो अगर जो आपको पसंद आएगा तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर दीजिएगा। अब चलिए मैं आपको एक नया लेटर पैड डिज़ाइन करना सिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने कंप्यूटर में msword को ओपन कर लेना है। msword को ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको पेज को सेटअप करना है। तो उसके लिए देखिए आपको यहाँ पर लेआउट पर क्लिक करना है और आपको साइज पर क्लिक करना है और साइज में आपको साइज ए फोर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। देखिए आपका पेज यहाँ पर साइज ए फोर में यहाँ पर सेटअप हो चुका है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पर इंसर्ट टैब पर क्लिक करना है। इंसर्ट टैब पर क्लिक करने के बाद देखिए आपको यहाँ पर शेप्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों देखिए आपको इसके अंदर एक शेप्स मिलेगा, जैसा कि मैं आपको जूम कर कर दिखा देता हूँ। देखिए आपको नीचे में मिलेगा शेप्स इस प्रकार से। इस शेप्स को दोस्तों हम सिलेक्ट कर लेते हैं। देखिए इसका नाम है फ्लो चैट। इस शेप्स को हम सिलेक्ट कर लेते हैं और सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों देखिए हम इस प्रकार से इसको हम ड्रैग करेंगे, जैसा कि आप देख लीजिए। कुछ इसी प्रकार से आपको शेप्स को लेने के बाद इस प्रकार से आप कीजिएगा। उसके बाद दोस्तों देखिए आपको ऊपर में देखिए मूव करने का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इसको दोस्तों पकड़िए और कुछ इस प्रकार से यहाँ से देखिए इस प्रकार से घुमा दीजिए। तो देखिए इस प्रकार से शेप्स यहाँ पर मूव हो चुका है। अब दोस्तों अब आपको क्या करना है, कुछ इस प्रकार से ऊपर जाइए और यहाँ पर इस प्रकार से देखिए सेट कीजिए और यहाँ से हम इसको खींच लेते हैं। इसमें हम पूरे में यहाँ पर देखिए मैं सेटअप कर देता हूँ। तो कुछ इसी प्रकार से आपको यहाँ पर फुल पेज में कर देना है। अब दोस्तों देखिए जब हम शेप्स को सिलेक्ट किए हैं तो देखिए ऊपर में आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है फॉर्मेट शेप्स का, जैसा कि आप देख लीजिए। उसके बाद दोस्तों देखिए आपको मिलेगा इसमें ऑप्शन शेप्स फिल का। तो शेप्स फिल पर आप क्लिक कीजिए और शेप्स फिल पर क्लिक करने के बाद देखिए आपको यहाँ पर शेप्स के अंदर देखिए यहाँ से आप कलर को फिल कर सकते हैं। जो कलर का आप यूज करना चाहते हैं आप यहाँ से बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप चाहें तो यहाँ पर मोर फिल पर क्लिक कर कर देखिए आपको यहाँ पर कलर का देखिए बॉक्स ओपन हो जाएगा। आप चाहें तो यहाँ से भी कलर को फिल कर सकते हैं। जो कलर आपको पसंद आएगा उसका आप यूज़ कीजिएगा। चलिए मैं ग्रीन कलर को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से हम ओके पर क्लिक करते हैं। तो देखिए यहाँ पर ग्रीन कलर अप्लाई हो चुका है। आप अपने हिसाब से कलर को अप्लाई कीजिएगा। उसके बाद दोस्तों मैं शेप्स आउटलाइन पर जाऊंगा और इसमें हम नो आउटलाइन कर देंगे। तो कुछ इसी प्रकार से आपको कर लेना है। अब हम क्या करेंगे, इसी शेप्स को डुप्लीकेट कर लेंगे। तो उसके लिए मैं अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ डी बटन को प्रेस करूंगा। देखिए शेप्स यहाँ पर डुप्लीकेट हो चुका है। डुप्लीकेट होने के बाद दोस्तों देखिए मैं दोबारा से जाऊंगा शेप्स फिल पर और इसमें हम कुछ अलग कलर को फिल करेंगे जो कि हमको पसंद आ रहा है। तो चलिए यहाँ से मैं कोई कलर यहाँ से देखिए मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। कलर को सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों अब हम क्या करेंगे, इस शेप्स को इसके अंदर सेट कर देंगे। तो उसके लिए देखिए आपको यहाँ पर फॉर्मेट टैब में जब आप रहिएगा देखिए आपको यहाँ मिलेगा यहाँ पर सेंड टू बैकवर्ड का। चलिए मैं दिखा देता हूँ जूम कर कर। देखिए आपको इस प्रकार से ऑप्शन दिखाई देगा। जब आप इस पर क्लिक कर देंगे तो देखिए आपका शेप्स यहाँ पर पीछे चल जाएगा। तो इसको दोस्तों इस प्रकार से पकड़िए और सिंपल सा यहाँ पर इसको आप यहाँ से देखिए सेटअप कर दिए, जैसा कि आप देख लीजिए देख लीजिए। तो देखिए कुछ इस प्रकार से यहाँ पर एक बॉर्डर निशान की तरह बन चुका है, जो कि काफ़ी बेहतर यहाँ पर लग रहा था। कुछ इसी प्रकार से आपको यहाँ पर डिजाइन को बना लेना है। कलर दोस्तों आपको जो पसंद आएगा उसका आप यूज कीजिएगा। अब चलिए मैं यहाँ पर मैं अपना टेक्स्ट को टाइप करना शुरू करता हूँ। तो उसके लिए हम जाएंगे इंसर्ट टैब पर और जाएंगे यहाँ पर वर्ड पर और इसमें एक स्टाइल को मैं सिलेक्ट कर लूँगा। और सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर जिसके लिए भी आप Latter Pad बना रहे हैं, जैसे कि आप कंपनी के लिए बना रहे हैं तो आप कंपनी का, स्कूल का, जिसके लिए भी आप बना रहे हैं दोस्तों, आपको यहाँ पर नाम को टाइप कर देना है इस बॉक्स के अंदर। तो चलिए इसको हम सिलेक्ट कर लेते हैं और जो भी आप नाम रखना चाहते हैं, चलिए यहाँ से मैं नाम को रख लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने नाम टाइप कर दिया। तो कुछ इसी प्रकार से सिंपल सा टाइप आपको कर देना है। और टाइप करने के बाद दोस्तों देखिए इसमें भी आपको फॉर्मेट टैब का ऑप्शन दिखाई देगा ऊपर में। इसमें आपको यहाँ जाना है टेक्स्ट फील्ड पर। टेक्स्ट फील्ड में जाने के बाद दोस्तों आप यहाँ से कलर को फिल कर सकते हैं। जो कलर आप टेक्स्ट में फिल करना चाहते हैं आप यहाँ से कलर को फिल कर सकते हैं। और टेक्स्ट आउट आउटलाइन में जाइए और यहाँ से आपको नो आउटलाइन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। तो देखिए आपका यहाँ पर कुछ इस प्रकार से देखिए यहाँ पर टेक्स्ट यहाँ पर हो चुका है। अब दोस्तों हम होम टैब पर क्लिक करेंगे। होम टैब पर क्लिक करने के बाद जाएंगे फॉन्ट बॉक्स में और जो फॉन्ट आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं आप यहाँ से कर सकते हैं। चलिए यहाँ से मैं फॉन्ट को अप्लाई कर देता हूँ जो कि हमको पसंद आ रहा है। उसके बाद दोस्तों इसको हम इस प्रकार से देखिए यहाँ पर एडजस्टमेंट कर लेते हैं और इसका साइज थोड़ा सा हम छोटा कर लेते हैं। साइज को छोटा करने के बाद दोस्तों मैं दोबारा से जाऊँगा फॉर्मेट टैब पर और देखिए आपको मिलेगा यहाँ पर एंगल का ऑप्शन, जैसा कि आप देख लीजिए एंगल पर आप क्लिक कीजिए और जाइए आपको यहाँ पर एंगल सेंटर पर आपको क्लिक कर देना। देखिए बीचों बीच में ऑटोमेटिक से सेट हो जाएगा। और उसके बाद दोस्तों इस प्रकार से हम यहाँ पर देखिए ऊपर में इसको हम सेट कर देंगे। कीबोर्ड में जो होता है बटन राइट लेफ्ट का, उसकी मदद मदद से दोस्तों इसको हम यहाँ पर ऊपर में देखिए मैं सेट कर देता हूँ। तो कुछ इसी प्रकार से आपको काम कर लेना है। करने के बाद दोस्तों अब हम क्या करेंगे, इसी टेक्स्ट को डुप्लीकेट कर लेंगे। तो कंट्रोल प्लस डी बटन को प्रेस करेंगे, देखिए डुप्लीकेट हो चुका है। अब आप अब आपको दोस्तों यहाँ पर एड्रेस कॉन्टैक्ट नंबर आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। तो इसको हम सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम अपना एड्रेस को टाइप कर लेते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर एड्रेस और मोबाइल नंबर टाइप किया है। तो कुछ इसी प्रकार से आपको डिटेल को टाइप कर देना है। और टाइप करने के बाद सभी को हम सिलेक्ट कर लेते हैं। और सिलेक्ट करने के बाद जाएंगे होम टैब पर। इसका जो साइज रहेगा इसको हम छोटा कर लेंगे। जैसा कि देख लीजिए इसका हम फ़ॉन्ट का साइज छोटा कर लिए हैं।
और इसका कलर दोस्तों हम यहाँ से वाइट को फिल कर देते हैं। जैसा कि देख लीजिए यहाँ पर मैंने वाइट फिल कर दिया है और इसका साइज हम थोड़ा सा और छोटा कर लेते हैं ताकि यहाँ पर सेटअप हो जाए। तो देखिए दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप अपने अनुसार से कलर को फिल कर सकते हैं। कलर को फिल करने के बाद देखिए इसका जो बीच का गैप है काफ़ी ज़्यादा है, तो इसको हम कम कर लेंगे। तो उसके लिए देखिए होम टैब में मिलेगा ऑप्शन पैराग्राफ का। पैराग्राफ में देखिए इस प्रकार से ऑप्शन पर क्लिक कीजिए और आपको यहाँ पर रिमूव स्पेस पैराग्राफ वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर देना था। देखिए यहाँ पर इस प्रकार से इसका स्पेस देखिए यहाँ पर कम हो चुका है और इसको इस प्रकार से आप यहाँ पर सेटअप कर लीजिए और थोड़ा सा फॉन्ट का साइज हम और छोटा कर देते हैं ताकि ये थोड़ा सा यहाँ पर सेटअप अच्छी प्रकार से देखिए यहाँ पर हो जाए। और फॉर्मेट पर मैं क्लिक करूँगा, एंगल में जाऊँगा और वही काम करूँगा, सेंटर एंगल को मैं क्लिक कर कर दूंगा। तो देखिए बीचों बीच में सेटअप हो चुका है। तो कुछ इसी प्रकार से आपको अपना ऊपर में डिटेल को टाइप कर देना जो आप टाइप करना चाहते हैं लेटर पैड में। अब दोस्तों सेम टू सेम हम वही काम करेंगे, नीचे भी कर लेंगे। तो दोबारा से हम जाएंगे इंसर्ट टैब पर, शेप्स पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर इस बार मैं रेक्टेंगल शेप्स को मैं सिलेक्ट करूँगा और एक शेप्स इस प्रकार से देखिए यहाँ से मैं ड्रैग करूँगा करूँगा जैसा कि देख लीजिए। और इसको हम यहाँ पर रखेंगे जैसा कि इस प्रकार से यहाँ यहाँ पर देखिए मैं सेट किया हूँ। और सेट करने के बाद यहाँ पर इसका आउटलाइन को मैं नो कर दूंगा और कलर में सेम टू सेम मैं यहाँ पर ग्रीन को फिल कर दूंगा और कंट्रोल के साथ डी बटन को प्रेस कर कर डुप्लीकेट कर लूँगा और वही काम करूँगा, इसमें मैं कलर को चेंज कर दूंगा। देखिए जैसा कि देख लीजिए कलर मैं चेंज किया हूँ और इसको हम सेंड टू बैक कर देंगे। देखिए पीछे हो चुका है और थोड़ा सा यहाँ पर लाइनिंग की तरह देखिए यहाँ पर इस प्रकार से हम यहाँ पर सेटअप कर देंगे। तो कुछ इसी प्रकार से आपको काम को कर लेना है। अब दोस्तों मैं क्या करूँगा, इसी फॉर्मेट पर जाऊँगा, कंट्रोल के साथ डी करूँगा, डुप्लीकेट हो जाएगा और इसको हम नीचे लाएंगे। नीचे लाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ईमेल आईडी हो गया और वेबसाइट का नाम यहाँ पर मैं टाइप करूँगा। तो आप भी अपने अनुसार से कुछ भी टाइप कर सकते हैं जो आपको लगता है। तो देखिए मैंने यहाँ पर ईमेल आईडी और वेबसाइट नेम को टाइप किया है। उसके बाद दोस्तों इसको हम सिलेक्ट कर, कर लेंगे और सिलेक्ट करने के बाद इसका फ़ॉन्ट का साइज हम छोटा कर देंगे। छोटा करने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार से देखिए हमने छोटा कर दिया है और इसका कलर मैं यहाँ से देखिए वाइट कर देता हूँ। तो कुछ इस प्रकार से आपको अपने अनुसार से कर लेना है और इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पर बीचों बीच में सेटअप कर देंगे और वही काम करेंगे, फॉर्मेट पर जाएंगे, एंगल पर क्लिक करेंगे और इसको हम सेंटर एंगल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर कर इसको हम सेंटर में इस प्रकार से सेटअप कर लेंगे। तो कुछ इसी प्रकार से आप लेटर पैड को msword के अंदर बहुत ही आसानी से तैयार कर सकते हैं, जैसा कि दोस्तों आप देख लीजिए। अब दोस्तों अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे, माउस का कर्सर डबल क्लिक कीजिए, देखिए आपका कर्सर यहाँ पर आ जाएगा और यहाँ पर आप इस प्रकार से नेम टाइप कर लीजिए। नेम टाइप करने के बाद डैश दे दीजिए और आपको यहाँ पर टैब बटन को प्रेस कर कर आगे जाना है। आगे जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर डेट का इस प्रकार से सिंबल बना देना है और दोनों को हम सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर इसका जो फॉन्ट रहेगा इसको हम बढ़ा देंगे, इसको हम बोल्ड कर देंगे। तो कुछ इस प्रकार से आप काम को कर सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ से फॉन्ट स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार से आप msword के अंदर बहुत ही ईजी और आसान तरीका से लेटर पैड को डिजाइन कर सकते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर मेरा लेटर पैड डिजाइन हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, इस पेज में अपना लोगो यूज करेंगे। तो चलिए मैं लोगो लगा देता हूँ यहाँ पर, यानी कि वाटर मार्क में लगा देता हूँ। तो उसके लिए हम डिजाइन टैब पर क्लिक करेंगे। डिजाइन टैब पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जाना है वाटर मार्क पर। वाटर मार्क पर क्लिक कीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पर कस्टम वाटर मार्क वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और देखिए आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देगा पिक्चर वाटर मार्क का, तो इस ऑप्शन पर आप सिलेक्ट कीजिए। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर देखिए ऑप्शन इनेबल हो जाएगा सिलेक्ट पिक्चर का। इस पर जब हम क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर आपका ड्राइव ओपन हो जाएगा। जो पिक्चर का आप लोगो लगाना चाहते हैं आप उस पिक्चर को सिलेक्ट कर लीजिए। चलिए मैं लोगो को सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से आपको इंसर्ट कर देना है। इंसर्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक कर देना है। तो देखिए आपके यहाँ पर लोगो इस प्रकार से देखिए यहाँ पर सेटअप हो जाएगा। तो कुछ इसी प्रकार से आप लोगो भी लगा सकते हैं लेटर पैड के अंदर। अब दोस्तों देखिए यहाँ पर मेरा लेटर पैड बनकर तैयार हो चुका है। अब हम इसको प्रिंट निकाल लेंगे। तो उसके लिए मैं अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ पी बटन को प्रेस करूँगा। देखिए यहाँ पर प्रिंट का प्रीव्यू दिखाई दे रहा है। आपको यहाँ पर प्रिंट पर क्लिक करना है, आपका प्रिंट निकल जाएगा। अगर दोस्तों आप चाहें तो इसे पीडीएफ फॉर्मेट के अंदर सेव भी कर सकते हैं। उसके लिए देखिए आपको क्या करना होगा, आपको जाना होगा सेव एज पर और जाइए अपना लोकेशन को सिलेक्ट कर लीजिए जहां सेव करना चाहते हैं। चलिए इसको मैं डेस्कटॉप पर सेव कर लेता हूं। डेस्कटॉप पर मैंने सेव सिलेक्ट किया है और फाइल नेम में दोस्तों जो देना चाहते हैं आप फाइल नेम दे दीजिए। और आपको यहाँ पर सेव एज टाइप में अगर आप चाहते हैं वर्ड डॉक्यूमेंट में सेव करना तो आप यहाँ से सेव कर कर वर्ड फाइल भी सेव कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो यहाँ पर इस प्रकार से देखिए पीडीएफ ऑप्शन को सिलेक्ट कर कर आप इसे पीडीएफ में भी सेव कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप पीडीएफ और वर्ड फाइल दोनों को सेव कर लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर मेरा पीडीएफ ओपन भी हो रहा है। तो देखिए दोस्तों इस प्रकार से आप msword के अंदर बहुत ही ईजी और आसान तरीका से लेटर पैड को डिजाइन कर सकते हैं। तो अगर यह वीडियो आपको ठीक लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हम इसी प्रकार से वीडियो बनाते रहते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।